दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आप लोगों के साथ एक option buying strategy share करने के लिए जा रहा हूँ। मैंने जो जो पॉइंट आप लोगों के साथ share करूंगा प्रॉपरली इसको नोट डाउन करके रखिएगा। ये स्ट्रैटेजी काफ़ी अच्छा काम दे रहा है। अभी मैंने जो एग्जांपल आप लोगों के साथ share करने के लिए जा रहा हूँ, अराउंड 3000 टू 5000 इन्वेस्ट करके एक ही हफ्ते के अंदर कैसे हमको 11000 प्लस हमको रिटर्न मिल चुका है, वो मैंने आपको लाइव पे जो चार्ट है वो चार्ट आप लोगों के साथ share करने के लिए जा रहा हूँ। तो चलिए निफ्टी के ऊपर हम ये स्ट्रैटेजी को कैसे बनाएंगे और कैसे अप्लाई करेंगे उसके बारे में डिटेल्स पे जानते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने निफ्टी का 5 मिनट का स्पॉट का कैंडलस्टिक पैटर्न ओपन करके रखा है। तो आज थर्ड अक्टूबर है, तो थर्ड अक्टूबर के हिसाब से आ, हमको कैसे एंट्री करना है पहले आप लोगों के साथ share करने के लिए जा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए फर्स्ट 5 मिनट कैंडल के बाद ही हम इस पे एंट्री करने के लिए जाएंगे। तो फर्स्ट 5 मिनट कैंडल का जो क्लोजिंग है, क्लोजिंग को हमको नोट डाउन करके रखना है। जैसे आज फर्स्ट 5 मिनट कैंडल के हिसाब से जो क्लोजिंग था, क्लोजिंग 25,530 लेवल के आसपास था। देखो मैंने यहाँ पे जो लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको वैल्यू दिख रहा होगा 25,529 लेवल के आसपास। तो जो भी एट द मनी होगा वो स्ट्राइक प्राइस को हमको नोट डाउन करके रखना है और उसी स्ट्राइक प्राइस के ऊपर हमको बाइंग के ऊपर फोकस करके जाना है। तो देखिए twenty five thousand five, twenty five thousand five thirty मतलब जो एट द मनी आ रहा है 25,550 लेवल के आसपास हमारा एट द मनी आ रहा है। तो 25,550 कॉल एंड 25,550 पुट, ये दोनों स्ट्राइक प्राइस को हमको नोट डाउन करके रखना है। मैंने एक बार चार्ट ओपन कर लेता हूं, मैं दोनों का जो डाटा है वो ऑलरेडी मैंने ओपन करके रखा है, आप लोगों के साथ share कर दूंगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने 25,550 कॉल का चार्ट यहाँ पे और 25,550 पुट का चार्ट यहाँ पे ओपन करके रखा है। तो ये चार्ट ओपन करने के बाद हमको क्या करना है, हमको उसके बाद सेंट्रल पाइवट रेंज को ऐड करके रखना है। जो मैंने ऑलरेडी ऐड यहाँ पे कर दिया है। तो देखो यहाँ पे आपको सेंट्रल पाइवट रेंज दिखेगा और ये लेवल के आसपास आपको सेंट्रल पाइवट रेंज दिखेगा। तो ये सेंट्रल पाइवट रेंज का काम क्या है, कैसे हम इस पे काम करेंगे, उसके बारे में आपको डिटेल्स पे share करने के लिए जा रहा हूँ। तो देखो निफ्टी का जो लॉट साइज है, लॉट साइज निफ्टी का 25 है, ठीक है। अगर आप इस पे मैं एग्जांपल के हिसाब से 5000 कैपिटल लेके जा रहा हूँ। अगर आप 5000 कैपिटल के हिसाब से इस पे काम करना चाहते हो तो ये 5000 कैपिटल पे एक ही हफ्ते के अंदर, हमारा एक दिन छुट्टी था, तो जो चार trading सेशन है वो चार trading सेशन पे कैसे हमको रिजल्ट मिला है उसके बारे में आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। तो देखो यहाँ पे जो सेंट्रल पाइवट रेंज है, सेंट्रल पाइवट रेंज का जो मिडिल लाइन है, ये लाइन का जो नंबर है हमको उसको नोट डाउन करके रखना है।
तो देखो ये साइट अगर आप देखोगे यहाँ पे जो नंबर है 295 यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये हम नोट डाउन कर लिए, ये नंबर हो गया 295। ऐसे ही पुट साइड पे जो नंबर है, पुट साइड का नंबर हमको नोट करना है, तो पुट साइड का नंबर देखो अराउंड ट्वेंटी के आसपास दिखा रहा है यहाँ पे। तो पुट साइड का नंबर देखो यहाँ पे हम नोट कर लिए ट्वेंटी। तो ये दोनों नंबर के अंदर जो नंबर सबसे स्मॉलेस्ट होगा, जो नंबर लेस होगा, उसी के ऊपर हमको पोजीशन बनाना है, मतलब उसी साइड पे हमको पोजीशन लेके जाना है। तो आज का जो डाटा था, आज का इसी स्ट्राइक प्राइस के हिसाब से हमको पुट साइड के ऊपर हमारा पोजीशन लेके जाना है। तो हमको एक चीज पता चल गया, पुट साइड के ऊपर हमको पोजीशन लेके जाना है, लेकिन कैसे पोजीशन बनाएंगे? पुट साइड के ऊपर फास्ट जो कैंडल फॉर्म करेगा, फास्ट कैंडल को हमको छोड़ देना है। सेकेंड कैंडल ऑनवर्ड्स हमको ये चेक करना है कि किसी टाइम हमको ग्रीन कैंडल देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि हम बाइंग के ऊपर फोकस करके जा रहे हैं, तो option buying पे जब मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा तो अभी हमको प्रॉफिट मिलेगा, इसीलिए बाइंग के ऊपर हमको फोकस करके जाना है। तो यहाँ पे देखो बाइंग के ऊपर फोकस करेंगे तो ये लेवल के आसपास देखो ग्रीन कैंडल फॉर्म कर रहा है। तो जब भी ग्रीन कैंडल फॉर्म करेगा उसके बाद हम पोजीशन बनाएंगे, और मैंने आपके साथ डिटेल्स पे शेयर करूंगा कितना प्रीमियम अगर रहेगा हम कितना टारगेट लेके जाएंगे और हमारा स्टॉप लॉस एंड टारगेट कैसे हम इसको सेट करना है। तो देखो ये दिन जब हम एंट्री करने के लिए जाएंगे, देखो ये लेवल के आसपास जो क्लोजिंग हो रहा है और जो ओपन एंड क्लोज है उसका प्राइस दिखा रहा है। तो मैंने इसके ऊपर जब होवर कर रहा हूँ तो देखो जो प्राइस है वो 48 दिखा रहा है। अगर हमको किसी भी दिन जो भी प्रीमियम है, अगर वो प्रीमियम 50 से कम वाला प्रीमियम हमको मिलता है, ये देखो दो सिनारियो मैंने आपको बताऊंगा कैसे हम स्टॉप लॉस लेके जाएंगे और टारगेट सेट करेंगे। पहला एक सिनारियो है, इसको आप नोट डाउन करके रखिए। अगर प्रीमियम 50 से नीचे हमको देखने के लिए मिल रहा है और हम उसी दिन बाइंग करने के लिए जा रहे हैं, तो हमारा जो रिस्क रहेगा वो पूरा प्रीमियम हम रिस्क लेके जाएंगे। मतलब हम 48 के आसपास उस पर एंट्री कर रहे हैं, तो ये जो प्रीमियम है हम इसको ये 48 पॉइंट के आसपास हम इस पर रिस्क लेके जाएंगे और हम ये लेवल के आसपास 50 से अगर कम वाला प्रीमियम होता है हम उसका डबल टारगेट लेके जाएंगे, मतलब one is to two ratio के हिसाब से हमको इस पे टारगेट लेके जाना है। तो 48 अगर हम रिस्क लेके जा रहे हैं तो हमारा जो टारगेट रहेगा 96 के आसपास हम इस पे टारगेट लेके जाएंगे। तो देखो 48 प्रीमियम है तो हम डबल इस पे टारगेट लेके जा रहे हैं, तो हमारा टारगेट किसी लेवल के आसपास रहेगा 96 प्लस 48, मतलब 144 लेवल के आसपास हमारा टारगेट रहेगा।
तो हम ये लेवल के आसपास एंट्री कर रहे हैं 48 के आसपास एंट्री कर रहे हैं। हमारा जो स्टॉप लॉस है, स्टॉप लॉस यहाँ पे जीरो रहेगा क्योंकि 50 से लेस प्रीमियम है और हमारा टारगेट जो रहेगा 144 का टारगेट। तो देखो 144 टारगेट ये लेवल के आसपास हमारा अचीव हुआ है। तो इसी लेवल के आसपास हमारा 144 का टारगेट आया है और हम इस पे 5000 टोटल इन्वेस्ट करके जा रहे हैं। अगर हम 48 प्रीमियम के हिसाब से देखेंगे, निफ्टी का लॉट साइज है 25, तो अराउंड एक लॉट के लिए हमको बारह सौ रुपीज़ के आसपास पड़ेगा। तो इस पे बारह सौ रुपीज़ के आसपास अगर देखेंगे तो 4800 के आसपास आ जा रहा है, चार लॉट अगर हम लेके जाएंगे तो इस पे 5000 पे हमको चार लॉट मिल जाएगा। और इस पे देखो हमारा टारगेट आ गया, टारगेट आ गया मतलब 96 पॉइंट के आसपास हमको इस पे प्रॉफिट मिला है। तो देखो चार लॉट मतलब इस पे 100 क्वांटिटी हम लेके जा रहे हैं और 96 पॉइंट के आसपास हमको प्रॉफिट मिल रहा है। तो 9600 रुपीज़ के आसपास हमको इसी दिन प्रॉफिट मिल गया। तो चलिए अभी उसका नेक्स्ट trading सेशन एक बार चेक करते हैं। तो देखो ये एक सिनारियो है, प्रीमियम लेस देन 50 है, इसीलिए हम जो टारगेट है वन इस टू टू रेशियो के हिसाब से लेके जा रहे हैं। और सबसे और एक इंपॉर्टेंट चीज है, हम इस पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करेंगे। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कैसे यूज करना है, 48 के आसपास हम एंट्री कर रहे हैं। अगर मार्केट वन, जो हम प्रीमियम लेके जा रहे हैं, अगर वन प्रीमियम मूव कर लेता है ऊपर की तरफ, मतलब 48 पॉइंट अगर ऊपर की तरफ मूव कर लेता है, 96 के आसपास अगर आ जाएगा, तो हम जो स्टॉप लॉस लेके जा रहे हैं जीरो के आसपास, ये स्टॉप लॉस को चेंज करके हम 48 कर देंगे, ट्रेल कर देंगे। तो अगर मार्केट 96 तक आने के बाद अगर रिवर्स होके वापस 48 के आसपास आ जाएगा तो ये सिनारियो में हम जीरो लॉस बुक करेंगे। तो देखो ये 96 के आसपास आने के बाद यदि रिवर्स नहीं हुआ है तो हमारा पूरा टारगेट आया है, तो इसीलिए 9600 के आसपास हमको इसी दिन इस पे प्रॉफिट मिला। तो चलिए उसका प्रीवियस trading सेशन को एक बार चेक करके देखते हैं। तो देखो यहाँ पे अगर फर्स्ट अक्टूबर देखेंगे 25,900 लेवल के आसपास 897 यहाँ पे दिखा रहा है, मतलब 25,900 स्ट्राइक प्राइस के ऊपर हम इसी दिन फोकस करेंगे और इसी दिन हमारा पोजीशन बनाएंगे। देखो मैंने यहाँ पे 25,900 का स्ट्राइक प्राइस ओपन किया है और ये फर्स्ट अक्टूबर का चार्ट है। कॉल एंड पुट दोनों का चार्ट मैंने यहाँ पे ओपन करके रखा है। तो यहाँ पे देखो हमको क्या करना है, पहले ये सेंट्रल पाइवट रेंज जो है मिडिल लाइन को देखना है। यहाँ पे देखो जो प्रीमियम है, जो पॉइंट है 181 है और ये लेवल के आसपास जो पॉइंट है 122 है। तो जो साइड प्रीमियम लेस होगा उसी साइड पे हमको पोजीशन लेके जाना है। तो ये दिन देखो हम जो पोजीशन लेके जाएंगे, हमारा जो प्रीमियम है, प्रीमियम अराउंड 113 114 लेवल के आसपास हम इस पे एंट्री कर रहे हैं। तो ये जो प्रीमियम है ये प्रीमियम 50 से ज़्यादा है।
मैं आपको पहले बताया था अगर 50 से लेस प्रीमियम होता है तो हम पूरा उसका जीरो के लिए स्टॉप लॉस लेके जाएंगे और one is to two ratio के हिसाब से टारगेट लेके जाएंगे। लेकिन ये सिनारियो में हम one is to two ratio के हिसाब से टारगेट लेके जाएंगे, लेकिन हम ये पूरा प्रीमियम जीरो के लिए ये स्टॉप लॉस लेके नहीं जाएंगे। तो कैसे हमको स्टॉप लॉस डिसाइड करना है, ये कैंडल का जो हाई एंड लो है, ये ग्रीन कैंडल फॉर्म कर लिया, हम इसी लेवल के आसपास एंट्री कर लिए। हमारा स्टॉप लॉस कैसे सेट करना है, तो देखो ये जो कैंडल है उसका हाई एंड लो को हमको चेक करना है। तो देखो 115 के आसपास हाई दिखा रहा है और 90 के आसपास इस पे लो दिखा रहा है, तो लगभग 25 पॉइंट के आसपास हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। तो अगर हम 114 के आसपास एंट्री कर रहे हैं तो हमारा जो स्टॉप लॉस इस पे रहेगा और अराउंड 90 रुपीज़ के आसपास हम इस पे स्टॉप लॉस लेके जाएंगे। तो देखो 90 रुपीज़ 89 रुपीज़ के आसपास ये स्टॉप लॉस आया नहीं है और हम इस पे जो टारगेट लेके जाएंगे one is to two ratio के हिसाब से हम इस पे टारगेट लेके जाएंगे, तो 50 पॉइंट के आसपास ऊपर की तरफ हमारा टारगेट रहेगा। और देखो इस पे हम 114 के आसपास एंट्री कर रहे हैं, तो लॉट साइज हमारा 25 है, तो इस पे देखो 2800 रुपीज़ के आसपास एक लॉट के लिए हमारा लग जाएगा। हमारा टोटल जो इन्वेस्टमेंट है 5000 है, तो इसीलिए एक ही लॉट ही हम इसी दिन लेके जा सकते हैं, क्योंकि इस पे एक ही लॉट पे अराउंड 3000 के आसपास 2800 के आसपास इस पे हमारा इन्वेस्टमेंट लग गया। तो अगर एक लॉट के हिसाब से लेके जाएंगे 114 के आसपास हम एंट्री कर रहे हैं, 50 पॉइंट ऊपर की तरफ हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, सॉरी टारगेट रहेगा, क्योंकि 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस है। तो 50 पॉइंट अगर हम टारगेट लेके जाएंगे 164 लेवल के आसपास हमारा टारगेट है। तो देखो 164 का जो टारगेट है ये लेवल के आसपास हमारा टारगेट अचीव हो गया। और ये लेवल के आसपास टारगेट अचीव होने के बाद हमको जो प्रॉफिट मिला 1250 रुपीज़ के आसपास, हमको देखो ये लेवल के आसपास हमारा प्रॉफिट मिल गया। तो ये सेकेंड trading सेशन मैंने आप लोगों के साथ share किया। चलिए अभी थर्ड trading सेशन देखते हैं। थर्ड trading सेशन के हिसाब से यहाँ पे देखो थर्टी सितंबर को मैंने ये चार्ट आप लोगों के साथ share कर रहा हूँ। थर्टी सितंबर का जो फर्स्ट फाइव मिनट का कैंडल क्लोजिंग हुआ है twenty six thousand one hundred level के आसपास, तो twenty six thousand one hundred strike price के ऊपर हमको फोकस करना है। इसको नोट डाउन करके जाइएगा। Twenty six thousand one hundred strike price के हिसाब से देखो यहाँ पे मैंने chart already both call and put का ओपन कर लिया है। इस पे 224 जो है सेंट्रल पाइवट रेंज का नंबर है, मिडिल लाइन जो नंबर है वो 224 है। और पुट साइड पे जो नंबर है, ये देखो पुट साइड का नंबर मैंने यहाँ पे इसको थोड़ा ये कर लेता हूँ। ये देखो पुट साइड का जो नंबर है 80 के आसपास पुट साइड का नंबर है। तो हम जो फोकस करेंगे हम बाइंग करके जाएंगे पुट साइड पे, क्योंकि पुट साइड पे लेस नंबर यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। और देखो हम इस पे एंट्री कर रहे हैं, सेकेंड कैंडल का क्लोजिंग पे एंट्री कर रहे हैं, तो ये लेवल के आसपास एंट्री करेंगे।
और ये सेकेंड कैंडल का जो हाई लो है 120 के आसपास हाई बनाया है और 108 के आसपास लो बनाए, तो लगभग 12 पॉइंट के आसपास हमको स्टॉप लॉस लेके जाना है। हम देखो एंट्री कर रहे हैं अराउंड वन, वन थ्री लेवल के आसपास और इस पे 12 पॉइंट नीचे की तरफ, मतलब लगभग सौ रुपीज़ के आसपास 101 के आसपास हमारा स्टॉप लॉस है। तो 101 के आसपास मार्केट आया नहीं है उसके बाद। और हम जो टारगेट लेके जा रहे हैं डबल टारगेट लेके जाएंगे, तो 12 पॉइंट का अगर स्टॉप लॉस रहेगा, 2 अगर लेके जाएंगे 24, मतलब राउंड फिगर 25 ले लीजिए, तो 25 के आसपास हम इस पे टारगेट लेके जा रहे हैं। तो इस पे अगर वन वन फोर थ्री के आसपास अगर एंट्री कर रहे हैं, 25 अगर लेके जा रहे हैं, 138 लेवल के आसपास हमारा ये टारगेट रहेगा। और 138 का टारगेट देखो एक ही कैंडल के अंदर 5 मिनट के अंदर हमारा 5 से 10 मिनट के अंदर हमारा टारगेट आ गया। और इस पे एक ही लॉट के अंदर अगर देखेंगे 25 पॉइंट के आसपास हमको प्रॉफिट मिला, तो 625 रुपीज़ के आसपास ये एक दिन के अंदर हमको प्रॉफिट मिल गया। उसके बाद अगर देखेंगे आ, उसका प्रीवियस trading सेशन मैंने आप लोगों के साथ share कर रहा हूँ 27, आ, ये 27 सितंबर पे 27 सितंबर देखो जो क्लोजिंग हुआ है 26,200 लेवल के आसपास, तो हम 26,200 स्ट्राइक प्राइस के ऊपर फोकस करेंगे। 26,200 स्ट्राइक प्राइस का कॉल एंड पुट देखो मैंने यहाँ पे दोनों ओपन करके रखा है। और ये लेवल के आसपास हमको जो एंट्री लेके जाना है, देखो कॉल साइड पे 134 सेंट्रल पाइवोट रेंज नंबर है और पुट साइड पे ये जो नंबर यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है ये 187 लेवल के आसपास देखो ये नंबर देखने के लिए मिल रहा है। तो हम कॉल साइड के ऊपर एंट्री करेंगे। अगर हम कॉल साइड के ऊपर एंट्री करते हैं सेकेंड कैंडल पे एंट्री करेंगे, क्योंकि फर्स्ट कैंडल छोड़ देने के बाद सेकेंड कैंडल देखो ग्रीन कैंडल फॉर्म किया है, तो ये लेवल के आसपास हम एंट्री करेंगे। और हमारा जो हाई लो रहेगा 182 लेवल के आसपास ये हाई कैंडल बनाए हैं और जो लो फॉर्म किया है 164 लेवल के आसपास। तो लगभग इस पे देखो अराउंड 18 रुपीज़ के आसपास इस पे स्टॉप लॉस आ रहा है। तो इस पे जो टारगेट लेके जाएंगे 36 पॉइंट के आसपास ऊपर की तरफ टारगेट लेके जाएंगे। लेकिन ये देखो जो 36 पॉइंट जो टारगेट आ रहा है, हम जनरली 173 लेवल के आसपास एंट्री किए हैं और 36 पॉइंट अगर देखेंगे 209 के आसपास हमारा टारगेट आ रहा है। लेकिन इस पे देखो जो प्रीमियम है, प्रीमियम 200 को टच करने के बाद नीचे आ गया। तो मैंने आपको ट्रेलिंग कंसेप्ट बताया है। अगर मार्केट एक बार जितना हम double target one is to two के हिसाब से हम जो टारगेट लेके जा रहे हैं, अगर one ratio already market move कर लिया है, मतलब 173 के आसपास हम एंट्री किए हैं और 18 पॉइंट अगर मार्केट ऊपर की तरफ आ चुका है, मतलब इस पे अगर हम देखेंगे 191 के आसपास अगर मार्केट ऑलरेडी आ गया है तो हम ये लेवल के जो स्टॉप लॉस है स्टॉप लॉस 173 को कर देंगे। तो देखो 191 के आसपास मार्केट आ गया था, उसके बाद ये देखो ऊपर की तरफ आ रहा था 209 पे जो टारगेट था, टारगेट आने से पहले वापस ही नीचे की तरफ आ गया। तो ये लेवल के आसपास कॉस्ट टू कॉस्ट हम इस पे जो पोजीशन बनाए कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर लेंगे। तो देखो पहला दिन पे हमको 9600 के आसपास प्रॉफिट मिला था, सेकेंड trading सेशन पे 1250 के आसपास प्रॉफिट मिला, थर्ड trading सेशन पे ये देखो 625 के आसपास प्रॉफिट मिला और फोर्थ trading सेशन पे हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ तो जीरो लॉस लेके इस पे पोजीशन को एग्जिट किए। तो 5000 कैपिटल इस पे इन्वेस्ट करके अगर आप देखोगे 11,475 रुपीज़ के आसपास एक ही हफ्ते के अंदर ये प्रॉफिट को हम बुक किए हैं। तो मैंने आप लोगों के साथ एक safe and simple option buying strategy आप लोगों के साथ share किया। अगर आप ऐसे safe and simple OTM option selling strategy सीखना चाहते हो तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे कम्युनिटी टैब के अंदर हर दिन रिजल्ट भी share कर रहा हूँ। तो देखो ये ओटीएम स्ट्रैटेजी बहुत एक्सपायरी या नॉन एक्सपायरी पे काम दे रहा है, तो आप प्रॉपरली इसको चेक कीजिए। अगर आपको सीखना है मैंने व्हाट्सअप नंबर share किया है, आप मुझे व्हाट्सअप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो।